So hello guys, I am here with part two of our CLAYDEN substitution series. उम्मीद है आपने पार्ट वन देखी होगी। पार्ट वन देखो, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा, चीज़ें बहुत बेहतरीन आपको दी जा रही हैं। और कमेंट करो अगर अच्छी लगती है चीज़ें तो तारीफ करो, ठीक है, मज़ा आता है देख के। आज सेकेंड वीडियो के साथ आते हैं, चलो बिल्कुल फोकस के साथ स्टार्ट करेंगे। जो भी हमने पिछली क्लास में पढ़ा हुआ है वो पढ़ के ही आगे बढ़ेंगे, ठीक है, वो पढ़ के ही आगे बढ़ेंगे। तो चलो यहाँ पे जो पॉइंट है अगला वो है कि carbocations are stabilised by adjacent lone pair. मतलब आपके पास अगर ऐसा केस है ना, O M E C H two plus, आपको पता होगा ये कैटायन काफी स्टेबल होता है। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन अपना लोन पेयर दे देता है, और ऑक्सीजन लोन पेयर देगा तो ऑक्सोनियम आयन जैसा कुछ बनेगा। ऑक्सीजन पे एक फॉर्मल पॉजिटिव आएगा, और इस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में आप देख सकते हो जीओसी का बेसिक सही है, है ना, जीओसी का बेसिक्स है। इस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में हर एटम का कंप्लीट ऑक्टेट पूरी तरह से पूरी तरह से ऑक्टेट जो है वो भरा हुआ है, तो इसलिए इस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को हाईली स्टेबल माना जाता है, जिसकी वजह से ये कैटायन काफी स्टेबल है। लेकिन जो एक्चुअल जो वेकेंट पी ऑर्बिटल है ना, वो यहाँ पे ही है। आप NUCLEOPHILE का अटैक कराओगे, NUCLEOPHILE हमेशा यहीं पे लगेगा, NUCLEOPHILE यहीं पे लगेगा, NUCLEOPHILE यहाँ का भी नहीं लगेगा। ये आपको क्लियर होना चाहिए। तो देखो यहाँ पे भी वही हुआ है, ऑक्सोनियम आयन बना और फिर इसका अटैक कराए और यहाँ पे आपके पास मेथॉक्सी मिथाइल एथर बन गया, ठीक है। आगे देखते हैं, देखो अब ये क्या है, methoxy methyl cation. S B F five के बारे में पिछली वीडियो में अच्छे से डिटेल में डिस्कशन किए, आप ये देखोगे आपको समझ आ जाएगा, डिटेल में बताएं पिछली वीडियो में। चलो यहाँ पे आओ, इसको देखो, ये वेरी इंपॉर्टेंट केस में कहूंगा इसको, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। देखो इसमें हो क्या रहा है, ये है एसिटल आपका, और एसिटल जो है वो क्या करता है, हाइड्रोलाइज हो जाता है, और हाइड्रोलाइज होके आपका हेमी एसिटल देता है। हेमी एसिटल भी फर्दर हाइड्रोलाइज होके आपका रिस्पेक्टिव कार्बोनिल दे देता है, एल्डिहाइड कीटोन, ठीक है। बट अभी हम इस इलस्ट्रेशन में सिर्फ हेमी एसिटल तक की बात कर रहे हैं, सिर्फ हेमी एसिटल तक की बात कर रहे हैं, क्योंकि ऑब्वियसली हेमी एसिटल से एसिटल, हेमी एसिटल से कार्बोनिल जो बना होगा वो भी रिएक्शन हंड्रेड परसेंट थोड़ी ना जाता है, तो कुछ अमाउंट हेमी एसिटल भी बचा रहा होगा सोल्यूशन में, है ना। तो आपके पास हम हेमी एसिटल तक की बात कर रहे हैं बस, और ज्यादा कुछ नहीं। देखो तो यहाँ पे मेजर मिस्टेक एक होती है, वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, बुक में अलग से दिया हुआ है। ये देखो एक मेजर मिस्टेक होती है यहाँ पे। आपको पहले क्या करना है यार कि इसको प्रोटोनेट करना है, इसको प्रोटोनेट करके उसके बाद बाजू में लोन पेयर डोनर है, लोन पेयर डोनर है तो ऑक्सोनियम आयन बनेगा, या फिर आपके पास बोल सकते हो आप SN1 के वाया डिस्प्लेसमेंट होगा, क्योंकि ऑक्सोनियम आयन बना, फिर रियल कार्बोकैटायन सेंटर पे अटैक करके आपने ये प्रोडक्ट बनाया।
गलती क्या होती है, हम यहाँ पे इसको लीविंग ग्रुप सोच के सीधे वाटर का अटैक करके निकाल देते हैं। होती है ये गलती, मेजर गलती। तो SN2 डिस्प्लेस हुआ, तो इससे फर्क क्या पड़ा सर, बना तो वही ना, इससे क्वेश्चन थोड़ी ना गलत होगा। पहले तो अगर जेन्युइनली रिएक्शन पूछ लिया आपको क्वेश्चन में तो वहां पे गलती करोगे, या फिर अच्छा कायरल वायरल सेंटर बना के अगर स्टीरियो पूछ लिया तो वहां गलती कर सकते हो। तो वो गलती ना करो, आप समझ लो यहाँ SN1 के थ्रू रिएक्शन जाता है। आगे बढ़ते हैं, देखो इस पोर्शन में क्या बात करी गई है। इस पोर्शन में आपने X है जो लोन पेयर डोनर है और Y है जो लीविंग ग्रुप है, तो इसने आपका लोन पेयर डोनेट किया, Y निकाला। अब देखो ये लोन पेयर डोनर ये ये सभी और ये सभी अच्छे लीविंग ग्रुप, बेसिक्स है, देखोगे समझ में आ जाएगा। अगले टेबल में कुछ कार्बोकैटायंस के बारे में बात किया हुआ है, ठीक है। अब ये भी पता ही है आपको यार, देखो टर्शरी है तो SN1 के लिए अच्छा है, सेकेंडरी है तो किसी के लिए ज्यादा अच्छा नहीं है। एलाइलिक और बेंजाइलिक मैं बता दूं आपको SN1 भी ठीक करते हैं, ये SN2 भी अच्छा करते हैं, दोनों का रीजन हम आगे डिस्कस करेंगे। ऑक्सोनियम आयन या फिर इमीनियम आयन है, लोन पेयर डोनर एटम के बाजू में लो पॉजिटिव चार्ज अगर आपका बन रहा है तो ये ऑलवेज SN1 करेगा, ये आपको मैंने बताया, ठीक है, ये ऑलवेज SN1 करेगा। SN2 देखो इसमें बुरा नहीं है SN2 करना, लेकिन SN1 इतना अच्छा है ना कि SN1 ही करेगा, वो SN2 नहीं करेगा, समझना इस बात को। SN1 बुरा, SN2 बुरा नहीं है बट SN1 बहुत अच्छा है, इसलिए वो SN1 ही प्रेफर करते हैं। अब आओ थोड़ा closer look at SN2, थोड़ा जल्दी जल्दी करा रहा हूँ यहाँ, ठीक है, क्योंकि बेसिक्स तो आपके क्लियर ही होंगे, फटाफट से इसको खत्म करते हैं। अब देखो क्या बोल रहा है, closer look at SN2, बहुत आसान है, आपने H को निकाला, हाइड्राइड बहुत अच्छा बेस है, माइनस आया, अटैक कराया, निकाल दिया, खत्म। SN2 के थ्रू अटैक हुआ, ठीक है। ये वैसे भी मिथाइल आयोडाइड का जन्म ही इसलिए हुआ है कि उस पर लोग अटैक कर सके, SN2 reaction करा सके। अब यहाँ पे देखो, अब आपके पास डाई मिथाइल सल्फेट लिया हुआ है। डाई मिथाइल सल्फेट में इस ग्रुप को देखो कितना शानदार लिविंग ग्रुप है, ओ माइनस कितना अच्छे से स्टेबलाइज हो सकता है। तो क्या करोगे, अल्कोहल के पहले फिनॉल के साथ NaOH है, इसका H प्लस निकालोगे, माइनस लाओगे, अटैक कराओगे, ये लो di methyl sorry methyl ether बना और आपके पास स्टेबल सल्फेट एनायन क्रिएट हुआ, ठीक है। तो आपको जितनी जरूरत है वही बता रहे हैं। देखो ये है transition state energy profile. Energy profile अगर आपने पिछली वीडियो में SN1 की नहीं देखी है तो उसको जरूर देखो, वहां मैंने पूरी एनर्जी प्रोफाइल को डिस्कस किया, पूरा फंडामेंटल मैंने वहीं बात किया हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, आपके पास स्टार्टिंग मटेरियल है, कोई इंटरमीडिएट नहीं है, एक ट्रांजिशन स्टेट आया, सीधे से प्रोडक्ट आ गया। रिएक्शन एक्सोथर्मिक होगा या एंडोथर्मिक होगा वो डिपेंड करेगा कि कौन सा बॉन्ड टूट रहा है, कौन सा बॉन्ड बन रहा है। तो इन जनरल कुछ नहीं बता सकते, हाँ, बट मैक्सिमम केसेस में एक्सोथर्मिक ही आता है, ठीक है। ये हो गया आपका SN2 का ट्रांजिशन स्टेट। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, ये देखो ट्रांजिशन स्टेट को थोड़ा ऑर्बिटल से समझा रहा है। तो ये आपके पास है फील्ड ऑर्बिटल और ये है आपका sigma star. Sigma star is the lowest unoccupied molecular orbital of the substrate. This is LUMO और इस पे अटैक हो रहा है और धीरे धीरे इधर से बॉन्ड टूट रहा है और इस तरह से आप ये बोल सकते हो ये ट्रांजिशन स्टेट आपका बना। यहाँ से धीरे धीरे इधर इलेक्ट्रॉन क्लाउड जा रही है, बॉन्डिंग से निकल रही है और कुछ इस तरह का सीन क्रिएट हो रहा होगा बीच में, उसको हम ट्रांजिशन स्टेट बोल रहे हैं। चलो ये आया adjacent C double bond C, C double bond O, very important. I would say this is very very important discussion. अब आप ये समझो, मैं आपको थोड़ा सा ये बहुत ज्यादा डिटेल में बताने की जरूरत उतनी है नहीं जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन आपको कुछ चीजें बता दें। पहली बात तो आप ये ध्यान रखो कि सी डबल बॉन्ड सी के बाजू में अगर C H two C L है तब ये SN2 करना अच्छा खासा प्रेफर करता है। SN1 भी बुरा नहीं है, एलाइलिक कैटायन आपका बुरा कैटायन नहीं है, बट SN2 भी ये बहुत अच्छा करता है। बेंजाइलिक है तो भी SN2 ये बहुत अच्छा करता है। और अगर आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ के बाजू में C H two B R है, ध्यान से सुनना, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके बाजू में C H two B R है तो देखो SN1 तो ये कर ही नहीं सकता ना यार, SN1 तो ये कर ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि उसके लिए इसको हटा के आपको पॉजिटिव लाना पड़ेगा और इतने अच्छे माइनस आई ग्रुप के बाजू में पॉजिटिव आप नहीं लगा सकते। तो ये तो SN2 तो सॉरी SN1 तो ये कर ही नहीं सकता, SN2 कर सकता है क्या? SN2 कर सकता है और काफी अच्छे से कर सकता है। मैं आपको इसको एक्चुअल MOT से थोड़ा सा बता देता हूँ, ऑल्दो वो उतना जरूरत नहीं है उसकी, आप सीधे इस फैक्ट को भी ध्यान रखोगे ना आपका काम चल जाएगा, अच्छे से काम चल जाएगा, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो इधर आप एलाइलिक वाले में बस ये समझो कि ट्रांजिशन स्टेट में कॉन्जुगेशन हो रहा है, बस आप इतना समझो, आपको इतना ही जरूरत है। ट्रांजिशन स्टेट में ये जो पी ऑर्बिटल है ट्रांजिशन स्टेट का, उसके साथ बाजू से कॉन्जुगेशन सेट हो रहा है और इस वजह से सी डबल बॉन्ड सी के बाजू में जो भी आपका पी ऑर्बिटल है, जो पार्शियल बॉन्ड्स बना रहा है, वो रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड हो रहा है। ठीक है, इतनी बात आपको पता होनी चाहिए, बस काफी। अब ये वाला जो केस है, ये वाला जो केस है, इसको मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखो होता क्या है, ध्यान से अब सुनना। क्या है कि आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ है और आपके पास C H two B R है, ठीक है। अब आपके पास यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तुम्हारे पास है पाई स्टार, है ना, क्योंकि अटैक करके पाई ही को तो आगे खोलोगे, तो यहाँ पे अटैक के लिए जो फेवरेबल है वो है पाई स्टार, और यहाँ पे जो फेवरेबल है वो कौन है, ये है आपका सिग्मा स्टार, क्योंकि सी बी आर बॉन्ड है वो सिग्मा बॉन्ड है, तो उसका एंटी बॉन्डिंग है सिग्मा स्टार।
तो होता क्या है, पाई स्टार सिग्मा स्टार में ना काफी गैप होता है नॉर्मली एनर्जी लेवल्स पे। सिग्मा स्टार थोड़ा हाइयर एनर्जी का होता है, पाई स्टार थोड़ा कंपैरेटिवली लोअर एनर्जी का होता है। बट यहाँ क्या है ना कि CO और CH2Br ये दोनों के ही सिग्मा स्टार और पाई स्टार का जो एनर्जी है वो थोड़ा सा कम है, because of, आप ऐसा सोच लो डेल्टा प्लस यहाँ पे है और डेल्टा प्लस यहाँ पे भी है, तो डेल्टा प्लस की वजह से ऐसा सोच लो, इसको और अच्छे से एक्सप्लेन किया जा सकता है, बट इतना भी अगर आप समझ रहे हो ना that is to good, ठीक है, इतना भी समझ रहे हो that is to good. तो होता क्या है देखो, जैसे आपने एसपी मिक्सिंग में पढ़ा है ना कि अगर ऑर्बिटल थोड़े क्लोज आ जाए तो मिक्स होके एक हायर एनर्जी एक लोअर एनर्जी ऐसा कुछ बन जाता है, ठीक है, तो मिक्सिंग होती है। तो यहाँ भी कुछ वैसा ही होता है, एक मिक्सिंग होती है, मिक्सिंग होने के बाद आपके पास जो नए ऑर्बिटल्स आते हैं ना उसकी एनर्जी कंपैरेटिवली जो इनिशियली ऑर्बिटल्स प्रेजेंट थे उससे भी कम होते हैं। आप ऐसे सोचो। या फिर दूसरा जेई के लेवल में सोचने का तरीका ऐसा भी है कि आप ऐसा सोच सकते हो कि देखो SN2 तो सॉरी SN1 तो हो नहीं सकता, तो क्या करा दो, CO है ना, ये CO बहुत अच्छे से डेल्टा प्लस क्रिएट करेगा, तो अटैक करके इसको अपन बाहर निकाल देंगे, अटैक करके इसको अपन बाहर निकाल देंगे, तो इसलिए SN2 highly favourable है। ऐसा भी सोच लो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी अपने को, ठीक है। बट यहाँ पे देखो ये पाई स्टार और ये सिग्मा स्टार, सिग्मा स्टार और पाई स्टार, सिग्मा स्टार की एनर्जी थोड़ी सी कम हुई सो that ये मिक्स कर सकते हैं। अब ये मिक्स होंगे ना तो देखो ऐसा कुछ होगा, तो ये जो आपके पास क्रिएट हुआ ना बनके ये ल्यूमो, अब इसकी एनर्जी थोड़ी सी कंपैरेटिवली कम होगी। ये देखो वही चीज यहाँ पे समझा रहा हूँ, although this is not required. तो ये देखो पाई स्टार ऑफ सीओ, ये पाई स्टार है सीओ का, और ये तुम्हारा सिग्मा स्टार है सीबीआर का, दोनों के बीच में मिक्सिंग हुई, मिक्सिंग होके नए ऑर्बिटल बने, और अब इन नए ऑर्बिटल में जो न्यूक्लियोफिलिक अटैक है वो थोड़ा सा इजी हो गया, क्योंकि अब इनकी एनर्जी कंपैरेटिवली कम हो गई। तो NUCLEOPHILE, क्योंकि देखो NUCLEOPHILE का ये जो नेगेटिव चार्ज था ना वो एंटी बॉन्डिंग में थोड़ी ना था, वो किसमें था, वो नॉन बॉन्डिंग ऑर्बिटल में था। वो किसमें था, वो नॉन बॉन्डिंग ऑर्बिटल में था। अब एनबीओ भी आपको पता होना चाहिए, वो नॉन बॉन्डिंग लोन पेयर आप बोल दो नॉन बॉन्डिंग में रहता है। तो नॉन बॉन्डिंग ऑर्बिटल की एनर्जी ना देखो ऐसे थी, इससे काफी ज्यादा, ये तुम्हारा है पाई स्टार, ये तुम्हारा है सिग्मा स्टार। देखो यहाँ से थोड़ी फीलिंग आएगी अभी आपको, तो ये चाहेगा कि मैं इनके साथ एनर्जी मैच करूं तभी तो अटैक अच्छा होगा। तो जब ये मिक्स हो गए ना, तो मिक्स होने के बाद देखो कुछ ऐसा पाई स्टार सिग्मा स्टार दोनों मिक्स होके ये कुछ नया सा ऑर्बिटल बनाए। नाम वाम पे मत जाओ सर, उसका नाम क्या होगा, अबे नाम पे मत जाओ, कंसेप्ट को समझो।
कुछ भी जो बोलना है बोल दो, उसका नाम जो बोलना है बोल दो, ठीक है। अब ये जो एन यू माइनस है देखो, अब इसके साथ ये मैच करेगा और यहाँ पे अपनी ओवरलैपिंग प्रॉपर होगी, तो एस एन टू बहुत अच्छा होता है। ये बात ध्यान रखना यार, बहुत ही जरूरी बात बताया आपको। अच्छा एक बात और यहाँ पे, अब बच्चों को ये भी लगता है कि sir C double bond O पे क्यों नहीं अटैक हो गया। ठीक है, आप सी डबल बॉन्ड ओ पे भी अटैक करा सकते हो, कराओ, फिर ये जाएगा, फिर ओ माइनस आएगा, ओ माइनस आएगा। चलो आप अगर उसको एच प्लस दे देते हो तो एक न्यूक्लियोफिलिक एडिशन प्रोडक्ट आएगा, मान लिया। लेकिन अगर आप उसको वापस लाके फिर लीविंग ग्रुप को निकालना चाहते हो ना, तो NUCLEOPHILE ही बेटर लीविंग ग्रुप होगा, कार्बन पे माइनस लाके नहीं निकालोगे। तो क्या होगा इसका मतलब? इसका मतलब रिएक्शन रिवर्सिबल हो जाएगा, कोई प्रोडक्ट ही नहीं आया उससे। हाँ, आप ये कहो कि सर ओ माइनस है तो ओ माइनस को मैं एच प्लस दे दूं, तो ठीक है, वो एक प्रोडक्ट मैं मान लेता हूँ कि वो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन का एक प्रोडक्ट आ गया, बट SUBTITUTION का प्रोडक्ट यहीं से आएगा जब आप बी आर को बाहर करोगे, ठीक है। SUBTITUTION का प्रोडक्ट वहीं से आएगा जब आप बी आर को बाहर करोगे। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखो आगे देखो, यहाँ पे क्या दिख रहा है, ये बेस है अपना, NUCLEOPHILE बोल लो। सीओ के बाजू में क्या कराया, एस एन टू, और फिर डीप्रोटोनेशन एमिनो कीटोन, देख लो फास्ट एस एन टू। अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा, अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे भी आई माइनस अटैक करके सी एल को बाहर निकाल रहा है और इसी का टेबल दिया हुआ है। चलो देखो, आई माइनस से अटैक करा के कुछ रिलेटिव रेट्स दिए हुए हैं, ये भी अच्छे से समझ आएगा। ये बहुत अच्छा एस एन टू, बहुत अच्छा एस एन टू, ये सेकेंडरी है, कोई खास अच्छा एस एन टू इसका है नहीं, टू डिग्री। ये देखो, ये भी एस एन टू बहुत अच्छा, ये भी एस एन टू। ये क्यों अच्छा करा रहे हैं एस एन टू? वो कॉन्जुगेशन इन ट्रांजिशन स्टेट की वजह से, कॉन्जुगेशन इन ट्रांजिशन स्टेट की वजह से इनका एस एन टू भी बहुत अच्छा हो रहा है। अब एक बात ध्यान रखना, बेंजाइलिक ज्यादा अच्छा रेजोनेंस करेगा उस ट्रांजिशन स्टेट में, तो इसलिए बेंजाइलिक का ज्यादा अच्छा। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये आप ध्यान रख सकते हो कि benzylic is better than allylic, ठीक है, आप ये ध्यान रख सकते हो। फिर आगे देखो ये क्या करेगा, ये तो वही लोन पेयर वाला केस है, बहुत अच्छा है, नौ सौ बीस है, लेकिन ध्यान रखो एस एन टू नहीं है, एस एन वन है यार। Conjugation with oxygen lone pair accelerates the reaction, this is an S N one reaction, S N two नहीं है ये। अब यहाँ पे ये आपके अल्फा हेलो कार्बोनिल, तो क्या करेगा, ऑब्वियसली यार ये तो एस एन टू करेगा, और आप रेट देख लो इसका, ठीक है, आप रेट देख लो, आपको समझ आ गई होगी चीजें अभी तक कि कैसे चल रहा है। चलो आओ, ये क्या S N one S N two का थोड़ा बहुत कंपैरिजन करा हुआ है, बेसिक्स लिखी हुई है बातें, स्टेरिक फैक्टर आपको पता है। अब देखो steric hindrance in S N two बात पता है आपको, टेट्राहेड्रल एंगल है, देखो वो अटैक हो रहा है NUCLEOPHILE का, वो थोड़ा थोड़ा ट्राइगोनल बाई पिरामिडल जैसा हो रहा है ट्रांजिशन स्टेट, और अल्टीमेटली आपके पास इन्वर्जन हो जा रहा है।
अल्टीमेटली इन्वर्जन हो जा रहा है। Methyl primary halide, secondary halide, बहुत इजी है ये सब, वही सब बातें फिर से रिपीट लिखी हुई है। ये SN1 पता है अपने को, ये निकल गया और ये ऐसा है। Stereochemistry and substitution, stereochemistry, हाँ, this reaction is important, this reaction I would say is important, ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। यहाँ कुछ पीछे छूटा तो नहीं ना, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट छूट गया था यार। यहाँ देखो, इस टेबल को देखो, इस टेबल में ना नियोपेंटाइल की बात करी गई, नियोपेंटाइल की बात करी गई। नियोपेंटाइल एक ऐसा कंपाउंड है जो ना तो SN1 अच्छे से देगा ना तो SN2 अच्छे से देगा, दोनों ही चीजें ही अच्छे से नहीं देगा। देखो SN1 क्यों नहीं देगा, क्योंकि कैटायन बहुत बुरा बन रहा है। देखो कैटायन को रीअरेंज करा के फिर चेक मत करो, रीअरेंजमेंट अलग स्टेप होता है, कैटायन बनना अलग स्टेप होता है। हो सकता है साइमल्टेनियसली अगर दोनों चीजें हो रही हो हाई टेम्परेचर पे, जनरली ऐसा हो सकता है कभी-कभी, बट आप मेजर केसेस में क्या करो, पहले कैटायन बनाओ, पिछली वीडियो में भी आपको ये बात बताई हुई है, पहले कैटायन बनाओ फिर देखो कि वो कैटायन स्टेबल है या नहीं, उससे डिटरमाइन करेंगे अपन आरडीएस। तो देखो ये कैटायन बिल्कुल स्टेबल नहीं है, है ना, तो SN1 हो नहीं सकता। और SN2 क्यों नहीं हो सकता, भले ये प्राइमरी है बट बाजू में भी अगर 3 डिग्री का इफेक्ट है ना, तो ये SN2 भी अच्छे से नहीं कर सकता। तो ध्यान रखो नियोपेंटाइल बिल्कुल अच्छे से ना तो SN1 करता है ना तो SN2 करता है। तो दोनों में क्या करता है सर, अबे कुछ नहीं करता है वो, ठीक है, वो अच्छा सबस्ट्रेट है ही नहीं न्यूक्लियोफिलिक SUBSTITUTION के लिए। वैसे यहाँ पे भी देखो tertiary adjacent to CO, SN1 तो क्या लिखा हुआ है, slow SN1 react slowly by SN2, SN1 भी स्लो SN2 भी स्लो, दोनों ही कोई खास अच्छा नहीं। SN2 स्लो इसलिए 3 डिग्री कर दिए, भले, भले अल्फा पे हेलो लगाए हो लेकिन 3 डिग्री कर दोगे तो अच्छी बात थोड़ी ना, पॉसिबल है बट अच्छी बात नहीं है। SN1 ठीक है, आप थोड़ा सा इसको स्टेबलाइज कर रहे हो, आप हाइपर कॉन्जुगेशन से स्टेबलाइज कर रहे हो और इस वजह से पॉसिबल है बोल सकते हैं, बट दोनों चीजें ही अच्छी नहीं है यार, दोनों चीजें अच्छी नहीं है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अभी लास्ट में एक बड़ा टेबल करेंगे, उसमें सब चीजों को एक बार समराइज करेंगे। चलो ठीक है, स्टीरियो केमिस्ट्री, हाँ मैं इस पे आ रहा था, ये एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। देखो इसमें होता क्या, SOClF और SbF5 को डाल रहे हैं। SOClF कैसा होगा, ऐसा कुछ होगा, अच्छे से समझ रहे हैं इसको। और SbF5, SbF5 liquid होता है ये भी, SbF5।
तो ये क्या करेगा, ये तो बहुत तेजी से एफ माइनस को लेना चाहेगा, अपना नॉन न्यूक्लियोफिलिक एनायन बनाएगा, ठीक है। तो इधर से ये फ्लोराइड इस पे जा रहा होगा और ये बन गया होगा S B F six minus. अब ये जो है ना, ये किसी भी कैटायन को स्टेबलाइज कर सकता है, क्योंकि सॉल्यूशन में अगर नेट चार्ज नहीं है तो चीजें स्टे कर सकती हैं, और ये नॉन न्यूक्लियोफिलिक भी है। तो होगा क्या कि ये अल्कोहल है, ठीक है, अल्कोहल में देखो ऐसा मैं बना देता हूँ, ये अल्कोहल है मानो, ये तुम्हारा O है, और O जो होगा ये निकल गया तो यहाँ प्लस आया, तो इसको ऐसे लगा दो, चलो S डबल बॉन्ड O और यहाँ पे Cl, आप ऐसे लगा दो। अब देखो आप ये ठीक ठाक लीविंग ग्रुप बन गया, ठीक ठाक लीविंग ग्रुप बन गया ये, और <clears throat> यहाँ पे प्लस था, आपने O और H plus आपने निकाल दिया, आपने H plus निकाल दिया, या फिर आपने इसको ऐसा बना दिया। अब ये ठीक ठाक लिविंग ग्रुप बन गया, ये इस तरह से लीव कर सकता है, देखो ये इस तरह से लीव कर सकता है, और ये लीव करेगा तो आपके पास ये जो कैटायन होगा ना, ये जो कैटायन ये स्टे कर सकता है सॉल्यूशन में, क्योंकि इसके पास जो एनायन प्रेजेंट है वो एक नॉन न्यूक्लियोफिलिक एनायन, तो कुछ इस तरह से ये स्टे करेगा। तो ध्यान रखो यहाँ हमने पानी नहीं डाला हुआ है, पहले इसका यूज करके कार्बोकैटायन बनाए, और कार्बोकैटायन बनाने के बाद पानी डाला तो आपके पास एक रेसिमिक प्रोडक्ट आया है, वेरी इंपॉर्टेंट। इसमें आपको ये अगर देख लोगे ना तो ये भी एक बार में अगर पढ़ा नहीं हुआ है तो लगेगा कुछ अजीब सा करा रहे होगे आप। SN1 फॉलो हुआ है, ठीक है, रिमेंबर वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छी अच्छी बातें मिल रही हैं सीखने को आपको। अब ये तो पता ही है यार इन्वर्जन, सॉरी, कि आपके पास जो कैटायन होता है वो प्लेनर होता है, तो ऊपर नीचे दोनों तरफ से अटैक की प्रोबेबिलिटी बराबर होती है, तो जितना अमाउंट एस का प्रोबेबल है उतना ही आर का प्रोबेबल है, और इस वजह से अगर एक क्लियर SN1 रिएक्शन हो रहा है तो 50-50 दोनों बनते हैं, ये लिखा हुआ है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हो रहा है, SN2 की स्टीरियो समझा रहा है, क्या है देखो ये एस है, ये वाला कॉन्फ़िगरेशन एस है, ये वाला कॉन्फ़िगरेशन एस है। अब क्या हुआ, इधर अटैक हुआ, फिर ऐसा ऐसा इधर, और ये आपके पास सल्फोनेट एस्टर एक लीविंग ग्रुप जैसा बना। देख लो बहुत आसान है, nucleophilic addition followed by elimination of Cl, तो आपको कुछ ऐसा कुछ मिला। अब क्या होगा ना, देखो ये O के साथ, ये O माइनस बहुत अच्छा लीविंग ग्रुप दिख रहा है, आपने वही जो मिसाइलेट ट्रिफ्लेट वो सब पढ़ा है ना, इसी कैटेगरी के तो हैं ये। तो अब देखो क्या है, ये आपने यहाँ पे एसिटेट आयन यूज किया, ठीक है, एसिटेट आयन विथ ये बड़ा सा क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट है, अमोनियम सॉल्ट का कैटायन है, उसके साथ आपने इसको रखा हुआ है, कोई बड़ी चीज नहीं है, वो देखने में लग रहा है बस। तो देखो एसिटेट आयन एक अच्छा NUCLEOPHILE है, ठीक ठाक NUCLEOPHILE है, तो ये अटैक करेगा और ये इसको निकालेगा। तो देखो ये SN2 से निकाल रहा है, ये SN2 से निकाल रहा है, SN2 से, क्योंकि देखो सॉल्वेंट भी DMF है, सॉल्वेंट का भी अभी आएगा डिस्कशन, तो बहुत अच्छा डिस्कशन है सॉल्वेंट वाला। तो देखो यहाँ पे ये माइनस अटैक और इसको बाहर किए, तो ये देखो आपके पास अब जो आपके पास एस्टर आ रहा है वो कॉन्फ़िगरेशन वाइज चेंज हो चुका है, एस से आर हो चुका है, और ये तुम्हारे पास प्रोडक्ट है, ठीक है। तो ये हुआ तुम्हारे SN2 का स्टीरियो। चलो ये तो बेसिक ही थी बात, इसमें कोई बड़ी चीज नहीं है। यहाँ भी वही चीज है, देखो क्या बता रहा है, ये आर कॉन्फ़िगरेशन के साथ था, OH माइनस ने अटैक किया, ये ऊपर गया, ये वापस आके इसको निकाला, ये कुछ ऐसा, और ये अभी आर सेक ब्यूटेनॉल ही है, वही बात है बेसिक से, कुछ नया खास नहीं है इसमें। आगे आओ, ये जो आया ना, ये आया इफेक्ट ऑफ सॉल्वेंट। यहाँ थोड़ा सा अच्छे से डिस्कशन करते हैं सॉल्वेंट का इफेक्ट। ये जो बातें लिखी गई है मैं आपको समझा रहा हूँ। देखो SN1 में तो हाईली रिकमेंडेड है कि आप प्रोटिक सॉल्वेंट यूज करोगे। क्यों? क्योंकि आपको कैटायन बनाना है, ठीक है। एक और पॉइंट इसमें लिखा गया अच्छे से, वो भी मैं अच्छे से बताता हूँ आपको। देखो आपको क्या बनाना है, आपको कैटायन बनाना है, आपको कैटायन बनाना है, और कैटायन बनाने के लिए आपको सफिशिएंटली जो H का डेल्टा प्लस है, जो H का डेल्टा प्लस है उसकी हाई मैग्नीट्यूड की वजह से आपको इधर जो डेल्टा माइनस प्रेजेंट है, क्लोराइड ले लो या कुछ भी ले लो, उसके साथ बहुत अच्छे से आपको इंटरेक्ट करना है, सो that जो एनर्जी रिलीज है वो इस बॉन्ड एनर्जी को तोड़े और आपके पास कैटायन बने। ये पिछली वीडियो में भी शुरू में ही समझाया हुआ है मैंने, ठीक है। तो आप SN1 में तो प्रोटिक सॉल्वेंट लेते हो, आप SN1 में प्रोटिक सॉल्वेंट लेते हो, SN2 में क्या लेते हो, ए प्रोटिक लेते हो, ऑल्दो पोलर लेते हो। पोलर क्यों? क्योंकि यार थोड़ा बहुत आयनिक हमारे पास जो रिएजेंट्स होते हैं ना, उनको थोड़ा डिसॉल्व करने के लिए थोड़ी बहुत पोलर कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए होती है, पोलर कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए होती है आयनिक रिएजेंट्स को डिसॉल्व करने के लिए। देयरफॉर हम ऐसा नहीं कि बेंजीन लेके SN2 करा देंगे, नहीं, आपको थोड़ा सा आयनिक रिएजेंट्स को डिसॉल्व करने के लिए कुछ चीजें चाहिए। तो आप बहुत ज्यादा डेल्टा पॉजिटिव मतलब प्रोटिक मत लो, बट आप ए प्रोटिक लो, पोलर लो ऑल्दो, जैसे एसीटोन। अब इसका ना एक और पॉइंट लिखा गया है, देखो एक और यहाँ पे लाइन लिखी गई है कि जो SN1 में ट्रांजिशन स्टेट बनता है वो स्टार्टिंग मटेरियल से ज्यादा पोलर होता है। SN1 में स्टार्टिंग मटेरियल क्या है, देखो RCl और H2O।
अब इसको समझो, ट्रांजिशन स्टेट ज्यादा पोलर होता है। कैसे ज्यादा पोलर होता है? ज्यादा पोलर तब होगा ना यार, पोलर कोई चीज कब होती है? जब प्लस माइनस लोकलाइज्ड हो जाए कुछ फ्री स्पेसेस में, प्लस माइनस लोकलाइज्ड हो जाए, अलग अलग हो जाए, तो हम बोलते हैं कि हाँ एक पोलर टाइप का कुछ कैरेक्टर आ रहा है, ठीक है। जैसे आप एज्यूलिन में देखते हो, एक तरफ प्लस एक तरफ माइनस, एरोमेटाइज करने के लिए तो प्लस माइनस, तो हम बोलते हैं पोलर हो गया। तो यहाँ पे देखो ये ऐसा है, इसमें डेल्टा पॉजिटिव है, डेल्टा नेगेटिव है, ठीक है, यहाँ भी डेल्टा डेल्टा कैरेक्टरिस्टिक है, लेकिन इसका जो, जो कैटायन बनता है, कैटायन पूरा पॉजिटिव है। देखो आर प्लस और सी एल माइनस, देखो ये पूरा पॉजिटिव पूरा नेगेटिव, तो इसको हम क्या बोलेंगे कि दिस इज मोर पोलर, हम यही बोलेंगे ना। ये लाइन लिखी हुई है उसको मैं समझा रहा हूँ, ये लिखा हुआ है, ये इसको बोलेंगे अपन मोर पोलर, क्योंकि प्लस माइनस इस तरह से अलग अलग। तो इसका ट्रांजिशन स्टेट भी जो होगा ना वो इसके करस्पॉन्डिंग ज्यादा पोलर होगा। तो transition state needs the solvation because it is more polar, it needs solvation, it needs much more solvation. Therefore यहां पे प्रोटिक सॉल्वेंट यूज करो, ये भी एक पॉइंट है, अच्छा पॉइंट है। दूसरी बात, दूसरे का ट्रांजिशन स्टेट कैसा है, उसमें देखो NUCLEOPHILE था, पूरा पूरा माइनस था, और आपके पास आर सी एल था, यहाँ पे हल्का डेल्टा प्लस था, पूरा माइनस था, डेल्टा प्लस था, थोड़ा सा सॉल्वेंट, मतलब आप देख लो इसकी पोलैरिटी देख लो। और इसके बाद जो ट्रांजिशन स्टेट आता था वो कैसा था, आर हल्का हल्का सी एल, हल्का हल्का एन यू, मतलब जो माइनस प्लस था वो एक तरह से लोकलाइज्ड नहीं ना होके डीलोकलाइज हो रहा है। तो आपको देख के फीलिंग आनी चाहिए कि इसका जो ट्रांजिशन स्टेट है ना, एक पक्का माइनस जो था वो अब दो तीन एटम्स के बीच में शेयर हो गया है, तो ये लेस पोलर हो गया है, ये लेस पोलर हो गया है, मतलब ट्रांजिशन स्टेट भी लेस पोलर है स्टार्टिंग से, इसको इतनी सॉल्वेशन की जरूरत नहीं है, इसको इतनी सॉल्वेशन की जरूरत नहीं है। तो आप बहुत ज्यादा प्रोटिक सॉल्वेंट यूज मत भी करो तो चलेगा, मत करो प्रोटिक सॉल्वेंट यूज, आप यहाँ पे ए प्रोटिक सॉल्वेंट यूज करो। और एक बात बताऊं, जो आपका NUCLEOPHILE है ना, अगर आप प्रोटिक सॉल्वेंट यूज करोगे तो प्रोटिक सॉल्वेंट इसको बहुत अच्छे से सॉल्वेट करेगा और फिर ये अपना जो अटैक इसको करना है उसकी पॉसिबिलिटी थोड़ी कम हो जाएगी। तो ये है इफेक्ट ऑफ सॉल्वेंट, ये डिटेल में बता रहा हूं आपको, और यहाँ से आप पॉइंट्स जो लिखे हुए हैं ना, आप वो खुद से पढ़ सकते हो, ठीक है, यही सब चीजें लिखी हुई है। एक आध पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ कुछ, देखो। और जो एसीटोन है ना, देखो ये, ये आई माइनस को उतने अच्छे से थोड़े ना अच्छे से वो आ, सॉल्वेट करेगा, क्योंकि इसका जो डेल्टा पॉजिटिव है वो देखो स्टेरिकली भी क्राउडेड है, स्टेरिकली भी क्राउडेड है। तो आई माइनस अगर सॉल्वेट नहीं होगा, और सॉल्वेशन की जरूरत भी नहीं है, सॉल्वेट नहीं होगा तो अच्छी बात है ना, क्योंकि वो अटैक करने जाएगा, और उसको सॉल्वेशन की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि इसका जो ट्रांजिशन स्टेट है, जिसका ट्रांजिशन स्टेट है वो लेस पोलर है देन द इनिशियल।
ऐसे। बस अब आप इस चीज को पढ़ लेना, आपको ये चीज भी बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी। बहुत अच्छे से डिटेल में चीजों को बता रहा हूँ यार, फॉलो करते जाओ। देखो डीएमएफ, डीएमएसओ ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। डाईमिथाइल फॉर्मामाइड, सल्फॉक्साइड वगैरह वगैरह आप देख लो, ये पढ़ लेना, यही सब लिखा हुआ है आपको, बिल्कुल अब मैंने एक्सप्लेन कर दिया हुआ है। ये टेबल कुछ नहीं, S N one S N two के बारे में जो पांच बार पहले बता चुके वही बातों को फिर से रिपीट कर रहा है। ये भी कुछ नहीं, जो पीछे पांच बार बता चुके हैं उसी को रिपीट कर रहा है। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, चलो देखो यहाँ पे क्या बात हो रही, closer look at electronic effect. मैं सीधे इस पे बात करता हूँ, देखो ये सीधे इस इलस्ट्रेशन पे बात करता हूँ, ऊपर का पढ़ने का जरूरत नहीं, मैं इसी को समझा रहा हूँ। देखो अगर आपके पास OME लगा हुआ है और Cl लगा हुआ है, तो देखो OME भी कहीं ना कहीं वो पॉजिटिव चार्ज को स्टेबलाइज करेगा यार, ऑक्सोनियम जैसा बना के। तो यहाँ पे आप SN2 कराने से पहले हमेशा क्या कराओ, SN1 कराओ, वेरी इंपॉर्टेंट, SN1 कराओ, क्योंकि ये भी तो ऑक्सोनियम बना रहा है। देखो वो दूर है तो क्या हुआ, रेजोनेंस से तो कनेक्टेड है, रेजोनेंस से कनेक्टेड है वो। तो देखो यहाँ पे ऑक्सोनियम बना रहा है। अब यहाँ पे क्या, अगर नाइट्रो लगा दोगे ना, नाइट्रो लगा दोगे तो नहीं, SN1 डिसफेवर करेगा ये, SN1 डिसफेवर करेगा, या यहाँ पे कोई भी खींचने वाला ग्रुप लगाओगे तब आपका SN2 जो है वो थोड़ा सा और इंटेंसिफाई हो जाएगा। आप इसको डेल्टा प्लस से सोचो, ठीक है, आप डेल्टा प्लस से सोचो, मत जाओ MOT में मत जाओ, डेल्टा प्लस से सोचो। वो नाइट्रो खींचेगा और यहाँ पे ट्रांजिशन स्टेबलाइज्ड है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट सिस्टम से अपना ये benzylic sites, transition state benzylic sites, ठीक है, बता चुके हैं। चलो आगे देखते हैं। ये चलो देखिए ये फाइनल टेबल है, इसके बाद अगली क्लास में करेंगे, इस फाइनल टेबल को समराइज कर लेते हैं, इस फाइनल टेबल को समराइज कर लेते हैं, फिर लीविंग ग्रुप जो टॉपिक है उसको अगली क्लास में देखेंगे। चलो देखो इसमें क्या क्या बातें हुई, देखो पूरा जो भी हमने पढ़ा ना सबका समराइज यहाँ पे कर रहे हैं इसको। अब आप इसको, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये काफी अच्छा टेबल है। जो भी अभी तक हमने पढ़ा सबका समरी इसमें लिखा हुआ है। मैं एक बार फिर से रीड करके एक्सप्लेन कर देते हैं। देखो मिथाइल है, क्या करेगा ये, SN1 नहीं, SN1 कभी नहीं करेगा यार, ये कैटायन स्टेबल नहीं है। SN2 बहुत अच्छा, ये प्राइमरी SN1 नहीं, ये भी SN1 नहीं करता, SN2 अच्छा करता है। सेकेंडरी क्या बताया था, करते दोनों हैं बट पुअर पुअर दोनों। टर्शरी SN1 बहुत अच्छा, SN2 बहुत बुरा। देखो नियोपेंटाइल आया, नियोपेंटाइल एक्सप्लेन किया हमने, ये भी बैड, ये भी बैड, ये भी खराब है। अब देखो फिर नीचे आया ये अपना एलाइलिक। अब एलाइलिक में क्या था, देखो SN1 भी अच्छा, SN2 भी अच्छा। SN1 अच्छा इसलिए कैटायन स्टेबल है, SN2 अच्छा इसलिए क्योंकि transition state, transition state conjugated आ रहा होगा। बेंजाइलिक में भी सेम केस। अच्छा ये देखो alpha alkoxy adjacent lone pair वाला SN2 is also okay but SN1 better. देखा, ये देखो, ये गुड। अब alpha halo carbonyl always SN1 is bad, positive is not stable and SN2 is excellent. And this देखो यहाँ पे बैड, SN1 तो बैड ही है, ठीक है, SN1 bad है, बाजू में नहीं लगाना, कितना भी आप अल्फा एच लगा लो वो होने की चांसेस कम है, स्लो है। और SN2 आप बोल सकते हो अभी भी पॉसिबल है, बिकॉज वही ल्यूमो एनर्जी स्टेट्स MOT से देखो या फिर डेल्टा प्लस से देख लो, बट ये भी मैं बोलूंगा दोनों में ही बुरा है। अगर ऐसा टर्शरी लगाओगे तो SN2 से आप पॉसिबल बना सकते हो, बट है कोई खास अच्छा वो नहीं। तो ठीक है, लीविंग ग्रुप से अगले लेक्चर में, अगले लेक्चर में हमारा SUBSTITUTION कंप्लीट हो जाएगा, यहां से पढ़ेंगे अगले आगे के रिएक्शंस कुछ और अच्छे। तो उम्मीद है आप वीडियोस देख रहे होंगे, अच्छे से फॉलो करो चीजों को, ठीक है, बहुत अच्छे से फॉलो करो। एलिमिनेशन तो इससे भी और मजा आएगा आपको, ये तो अभी थोड़ा सा फंडामेंटली चल रहा है, एलिमिनेशन और मजा आएगा, अच्छे से पढ़ते रहे, ठीक है। लाइक शेयर सब्सक्राइब जो भी है। ठीक।